नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
स्थानीय नीति एवं नियोजन नीति लागू करने की मांग पर आदिवासी मूलवासी समाज का महाजुटान आज। Jharkhand में स्थानीय नीति एवं नियोजन नीति लागू करने की मांग के समर्थन में आदिवासी मूलवासी समाज का रविवार 11 सितंबर को महाजुटान होगा। इसमें समाज की ओर से सरकार पर खतियान आधारित स्थानीय नीति एवं नियोजन नीति बनाने का दबाव बनाया जाएगा। महाजुटान की तैयारी पूरी हो चुकी है। महाजुटान में विधायक लोबिन हेम्ब्रम भी शामिल होंगे। ये बातें Jharkhand बचाओ मोर्चा के संयोजक सह आदिवासी मूलवासी जनाधिकार मंच के केंद्रीय उपाध्यक्ष विजय शंकर नायक ने कही। उन्होंने कहा है कि Jharkhand बचाओ मोर्चा के तत्वावधान में 11 सितंबर 2022 को स्थानीय नीति एवं नियोजन नीति की मांग को लेकर प्रमंडलीय स्तर का महासम्मेलन पुराना विधानसभा मैदान सेक्टर दो Ranchi में आयोजित किया जाएगा। Jharkhand के कई जिलों में 11 से 13 सितंबर तक भारी बारिश होने की आशंका है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार बंगाल की खाड़ी में बने साइक्लोनिक सर्कुलेशन की वजह से बारिश हो सकती है। इससे निम्न दबाव बना हुआ है। मौसम विभाग ने इसे लेकर येलो अलर्ट भी जारी कर दिया है। मौसम विभाग ने राज्य के दक्षिण पूर्वी इलाके यानी कोल्हान और संथाल परगना के लिए 11 और 12 सितंबर तक येलो अलर्ट जारी कर दिया है। साथ ही गर्जन और वज्रपात की भी आशंका विभाग ने जताई है। बसंत सोरेन की विधायकी पर खतरा, ईसी ने राज्यपाल को भेजी रिपोर्ट। मुख्यमंत्री रहते हुए खनन लीज अपने नाम करने के मामले में सीएम हेमंत सोरेन के सामने राजनीतिक संकट जारी है। अब उनके भाई बसंत सोरेन का मामला सामने आ गया है। बताया जा रहा है कि हेमंत सोरेन के भाई बसंत सोरेन की विधायकी खतरे में आ गई है। भारत निर्वाचन आयोग ईसी ने बसंत के मामले में हियरिंग पूरी कर फाइल राजभवन भेज दी है। इस फाइल में ईसी ने अपनी ओर से जरूरी सिफारिश भी दर्ज कराई है। अब राज्यपाल को इस मामले में निर्णय करना है। बता दें कि हेमंत सोरेन की खनिज लीज मामले में चुनाव आयोग ने गत 22 अगस्त को हियरिंग पूरी कर फैसला सुरक्षित रख लिया था। बीजेपी ने हेमंत सोरेन के साथ साथ बसंत सोरेन को लेकर भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में चुनाव आयोग में शिकायत दर्ज कराई थी। कौन बनेगा Jharkhand का डीजीपी? छह आईपीएस का पैनल तैयार। Jharkhand के नए डीजीपी के लिए अगले माह अक्टूबर के अंतिम सप्ताह में संघ लोक सेवा आयोग को छह आईपीएस अफसरों का पैनल भेजा जाएगा। इसके लिए Jharkhand सरकार के गृह, कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग में सीनियर आईपीएस अफसरों के दस्तावेजों पर काम चल रहा है। डीजीपी पद के योग्य अफसरों का बायोडाटा तैयार हो रहा है। एसीआर व बायोडाटा संबंधित कार्य पूरा होने के बाद राज्य सरकार के स्तर पर पैनल की समीक्षा होगी और उसमें जिन छह अधिकारियों के नामों पर सहमति बनेगी, उनके नाम यूपीएससी को भेजे जाएंगे।
यूपीएससी को छह सीनियर आईपीएस अधिकारियों के पैनल से तीन नामों का चयन करना होगा। बता दें, इसके लिए यूपीएससी में भी चयन समिति की बैठक होगी। पीएम नरेंद्र मोदी को दोबारा पीएम बनाने के लिए Jharkhand भाजपा का माइक्रो प्लान। वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव में अभी काफ़ी वक्त बचा हुआ है, लेकिन चुनावी तैयारियों के लिए यह समय कोई ज़्यादा नहीं है। इसलिए राष्ट्रीय स्तर पर भाजपा और कांग्रेस ने अपनी चुनावी तैयारियाँ शुरू कर दी है। इसे देखते हुए राज्य स्तर पर क्षेत्रीय दल भी चुनावी प्रबंधन और रणनीति में जुट गए हैं। राज्यों में जिन दलों की सरकार है, वहां उनका ध्यान विकास से ज़्यादा लोकसभा चुनाव की तैयारियों पर केंद्रित हो गया है। बता दें, Jharkhand भी इससे अछूता नहीं है। यहाँ भी झामुमो और अन्य दलों की कवायद जारी है। Jharkhand में चूंकि लड़ाई आर पार की है, इसलिए झामुमो और भाजपा की तैयारी परवान चढ़ रही है। सीएम Hemant पर भारी पड़ रही राजभवन की चुप्पी, झामुमो की नींद हराम। Jharkhand में एक पखवाड़े से अधिक समय से राजनीतिक अनिश्चितता का माहौल है। इसकी वजह राजभवन की चुप्पी को माना जा रहा है। बीते 25 अगस्त को चुनाव आयोग ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की विधानसभा की सदस्यता से संबंधित मंतव्य राजभवन को प्रेषित किया है। मामला मुख्यमंत्री द्वारा पत्थर खनन लीज आवंटन कराने का है, जिसके खिलाफ मुख्य विरोधी दल भाजपा ने राजभवन को शिकायत करते हुए उन्हें विधानसभा की सदस्यता से अयोग्य ठहराने की अपील की थी। राज्यपाल ने इस पर मंतव्य के लिए चुनाव आयोग को भेजा था। दोनों पक्षों को सुनने के बाद आयोग ने राजभवन को सीलबंद लिफाफे में मंतव्य भेजा। इस पत्र का मजमून अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया है। कहा जा रहा है कि आयोग ने मुख्यमंत्री की विधानसभा की सदस्यता निरस्त कर दी है। इस संबंध में राजभवन द्वारा कोई आधिकारिक जानकारी नहीं दिए जाने के कारण असमंजस की स्थिति है। सोना चांदी साफ करने के नाम पर तीन लाख के गहने ठगे। सोना चांदी साफ करने के नाम पर गांधीनगर में पूर्व सैनिक एसपी सिंह की पत्नी से ठाकुर ने तीन हजार का गहने ठग लिए हैं। इसकी सूचना पीड़ित महिला को तब पता चला जब उसने अपने बर्तन में डाले सोने चांदी के जेवरात देखे। तब तक ठगी करने वाले दोनों वहां से जा चुके थे। हालाँकि इसके बाद पूरे मोहल्ले में उसकी काफ़ी खोज हुई, मगर वह नहीं मिले, जिसके बाद मामले की शिकायत थाना में की गई। बता दें, घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि पीड़ित महिला अपने घर में अकेली थी। उस वक्त उसके घर के बाहर दो लोग आए। उन्होंने कहा कि वह पुराने जरूरतों को चमका कर साफ करते हैं और जिसके लिए वह काफ़ी मोटी रकम भी नहीं लेते। पितृपक्ष 11 सितंबर से शुरू। पितृपक्ष रविवार 11 सितंबर 2022 से शुरू हो रहा है। इस दिन तर्पण करने के लिए लोग नदी, तालाबों व जलाशयों के किनारे स्नान ध्यान कर तर्पण करेंगे। रविवार को दिन के दो बजकर पंद्रह मिनट तक प्रतिपदा तिथि है। पंडित कौशल कुमार मिश्रा ने कहा है कि जब भगवान सूर्य कन्या राशि में विचरण करते हैं, तब पितरों लोक पृथ्वी लोक के सबसे अधिक नज़दीक आता है।
उन्होंने कहा है कि श्राद्ध का अर्थ पूर्वजों के प्रति श्रद्धा भाव से है। जो मनुष्य अपने पितरों के प्रति उनकी तिथि पर अपने सामर्थ्य के अनुसार फल, फूल, अन्न, मिष्ठान आदि से ब्राह्मण को भोजन कराते हैं, उस पर प्रसन्न होकर पितृ उसे आशीर्वाद देकर जाते हैं। सीएम Hemant ने दुर्गा सोरेन को श्रद्धांजलि देकर याद किया। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन एवं पूर्व मुख्यमंत्री व राज्यसभा सांसद शिबू सोरेन ने दुर्गा सोरेन की जयंती के अवसर पर रांची के नामकुम के लोवाडीह स्थित दुर्गा सोरेन स्मारक पहुँचे। वहां उन्होंने दुर्गा सोरेन की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित किया। इस अवसर पर मंत्री जगरनाथ महतो, राज्यसभा सांसद महुआ माझी, विधायक सीता सोरेन एवं अन्य ने दुर्गा सोरेन की प्रतिमा पर पुष्प अर्पित कर श्रद्धांजलि दी। मुख्यमंत्री ने कहा है कि अलग Jharkhand राज्य आंदोलन में यहाँ के वीर सपूत निर्मल महतो, विनोद बिहारी महतो सहित हजारों आदिवासी मूलवासी ने अहम भूमिका निभाई। गढ़वा में युवक को जिंदा जलाने का मामला, गाँव में पुलिस तैनात। Jharkhand के गढ़वा जिला में युवक को पेट्रोल डालकर जिंदा जलाने के एक दिन बाद गाँव में तनाव का माहौल है। नगर उटारी थाना में दोनों ओर से प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। तनाव को देखते हुए श्री बंशीधर नगर थाना क्षेत्र के चित्त विश्राम गाँव में पुलिस बल को तैनात कर दिया गया है। इस बीच भारतीय जनता पार्टी के विधायक भानु प्रताप शाही ने धमकी दी है कि दोषियों को कड़ी सजा नहीं मिली तो वह आंदोलन करेंगे। भद्रकाली मंदिर का सर्वेक्षण करने तीन सदस्यीय टीम इटखोरी। Jharkhand के चतरा जिले के इटखोरी स्थित भद्रकाली मंदिर को पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया जाना है। मंदिर परिसर समेत आसपास के पुरातात्विक स्थलों का भूगर्भ सर्वेक्षण किया जाएगा। बताया जा रहा है कि मोहाने नदी के उद्गम स्थल से लेकर फल्गु नदी तक सर्वेक्षण किया जाएगा। इस क्रम में शनिवार को भारत सरकार के विज्ञापन एवं तकनीकी विभाग की तीन सदस्यीय टीम इटखोरी पहुँची। ये टीम वैज्ञानिक तरीके से मंदिर का इतिहास खंगालेगी। बूढ़ा पहाड़ होगा माओवादी मुक्त, पुलिस का प्लान। Jharkhand और छत्तीसगढ़ की सीमा पर स्थित बूढ़ा पहाड़ लंबे समय तक नक्सलियों का सुरक्षित ठिकाना रहा है, लेकिन लातेहार, गढ़वा और छत्तीसगढ़ की सीमा पर स्थित बूढ़ा पहाड़ को माओवादियों से मुक्त कराने के लिए लातेहार पुलिस ने कमर कस ली है। बूढ़ा पहाड़ की तलहटी में बसे लातेहार जिले के तीसिया और नावाडी गाँव में पुलिस पिकेट स्थापित कर पूरी तरह से माओवादी गतिविधियों पर ब्रेक लगाने में पुलिस प्रशासन जुट गया है। इसके लिए बुढ़ा नदी पर पुलिया बनाई जा रही है।
Jharkhand में पोशाक और छात्रवृत्ति से 18 लाख बच्चे वंचित। Jharkhand के करीब 18 लाख छात्र छात्रा पोशाक, छात्रवृत्ति और स्कूल किट योजना के लाभ से वंचित हैं। इन्हें चालू वित्तीय वर्ष 2022-23 में न तो पोशाक राशि मिल सकी है, न ही छात्रवृत्ति दी जा सकी है। बच्चों का बैंक खाता नहीं रहने और खाता होने पर उसका आधार से लिंक नहीं होने के चलते उन्हें यह राशि नहीं मिल सकी। पिछले तीन साल से यह समस्या बढ़ी है। बता दें, Jharkhand के पैंतीस हज़ार चार सौ इकतालीस सरकारी स्कूलों में तैंतालीस लाख बच्चे नामांकित हैं, लेकिन इनमें से करीब 18 लाख को पोशाक, छात्रवृत्ति और स्कूल किट की राशि का भुगतान नहीं हो सका था। डॉक्टर विकास को मिला Jharkhand social excellence award. RIMS junior doctor association के अध्यक्ष डॉक्टर विकास कुमार को शनिवार को रांची में आयोजित एक समारोह में अवार्ड देकर सम्मानित किया गया। डॉक्टर विकास को Jharkhand सोशल एक्सीलेंस अवार्ड 2022 प्रदान किया गया। उन्हें प्रमाण पत्र भी सौंपा गया। उन्हें यह सम्मान मरीजों की बेहतर चिकित्सा सेवा उपलब्ध कराने, मरीजों के लिए खून इकट्ठा करने के लिए कैंप लगाने और डॉक्टर मरीज के परिजनों के बीच बेहतर संबंध स्थापित करने के लिए दिया गया है। गौरतलब हो कि रिम्स के ब्लड बैंक में लगातार खून की कमी रहती है। इसके लिए जेडीए की ओर से लगातार ब्लड डोनेशन कैंप लगाया जा रहा है। सत्रह सितंबर से दो अक्टूबर तक सेवा पखवाड़ा मनाएगी भाजपा। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष व राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन 17 सितंबर से महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री की जयंती 2 अक्टूबर तक भाजपा सेवा पखवाड़ा के रूप में मनाएगी। उन्होंने कहा है कि भाजपा का राजनीति उद्देश्य देश और देशवासियों की सेवा है। पार्टी के लिए सत्ता सेवा का माध्यम है। हमारा अंतिम लक्ष्य समाज परिवर्तन से राष्ट्र पुनर्निर्माण, भारत को आत्मनिर्भर और वैभवशाली बनाना है। सांसद प्रकाश की अध्यक्षता में शनिवार को प्रदेश मुख्यालय में पार्टी की बैठक भी हुई। कंपार्टमेंटल परीक्षा की कॉपी का पूर्ण मूल्यांकन के लिए आवेदन 12 तक। सीबीएसई दसवीं कंपार्टमेंटल परीक्षा के परिणाम से संतुष्ट नहीं होने वाले विद्यार्थी अपनी कॉपी का पूर्ण मूल्यांकन करा सकते हैं। कॉपी दोबारा जांच करने की प्रक्रिया तेईस सितंबर से शुरू होगी। अगर छात्र इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं तो उन्हें सौ रुपये प्रति प्रश्न शुल्क जमा करना होगा। कॉपी जांच कराने के लिए अभ्यर्थी 12 सितंबर से आवेदन कर सकते हैं। इधर बोर्ड ने दसवीं के अलावा बारहवीं कंपार्टमेंटल परीक्षा के लिए भी री इवैल्यूएशन की तिथि घोषित कर दी है। आंसर शीट के लिए बारहवीं के विद्यार्थियों को सात सौ रुपये शुल्क देना होगा।
दस लाख का इनामी हार्डकोर नक्सली किया सरेंडर। छत्तीसगढ़ के बीजापुर जिले के पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। फोर्स के दबाव में दस लाख रुपए के इनामी नक्सली दंपति ने सरेंडर कर दिया है। दोनों नक्सली Jharkhand रीजनल कमेटी में सक्रिय थे। दंपति ने माओवादी संगठन छोड़ने के पीछे प्रेम प्रसंग और भेदभाव की नीति को जिम्मेदार बताया है। माओवादी दंपति छत्तीसगढ़, Jharkhand और बिहार में पुलिस पार्टी को नुकसान पहुँचाने सहित बारह बड़ी घटनाओं में शामिल रहे हैं। दोनों नक्सलियों ने डीआईजी कमल लोचन कश्यप, बीजापुर एसपी आंजनेय और केंद्रीय रिजर्व बल के अफसरों के सामने आत्मसमर्पण कर दिया है। Jharkhand के सभी विश्वविद्यालयों में ऑनलाइन ली जाएगी छात्रों की समस्या। Jharkhand के सभी विश्वविद्यालयों में छात्रों की समस्याओं और उनकी शिकायतों को जानने के लिए स्टूडेंट फीडबैक सिस्टम बनाया जाएगा। इसे चांसलर पोर्टल से भी जोड़ा जाएगा। इससे छात्रों की शिकायतें ऑनलाइन प्राप्त हो सकेगी। उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग ने इसे लेकर सभी विश्वविद्यालयों को आवश्यक कार्रवाई करने का निर्देश दिए हैं। इस सिस्टम के आधार पर छात्रों को मिलने वाली शिकायतों पर आवश्यक कार्रवाई की जा सकेगी। विभाग के सचिव राहुल पुरवार ने कॉलेजों में शिक्षकों की उपस्थिति सुनिश्चित करने तथा कक्षाओं के नियमित संचालन को लेकर भी निर्देश दिए हैं। नशा करके गाड़ी चलाने वालों के ऊपर होगी कड़ी कार्रवाई। राज्य में नशा करके वाहन चलाने वालों के खिलाफ जाँच अभियान में अब तेजी आएगी। इसके लिए पुलिस मुख्यालय ने breath alcohol analyser with camera की खरीदारी की है। पुलिस मुख्यालय आईजी प्रोविजन प्रभात कुमार ने 100 breath alcohol analyser with camera 24 जिलों के एसपी को आवंटित करने से संबंधित आदेश दिया है। Breath alcohol analyser with camera में कई खूबियाँ हैं। वाहन चलाने वालों किसी संदिग्ध को चेकिंग के लिए रोकने पर नाम और पता पूछने के दौरान उसके सामने यंत्र को रखा जाएगा। इससे पता चल जाएगा कि व्यक्ति नशे की हालात में है या नहीं। Jharkhand में मुख्यमंत्री सुकन्या योजना का नाम बदला। मुख्यमंत्री सुकन्या योजना का नाम बदलकर सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना कर दिया गया है। इसका उद्देश्य महिला सशक्तिकरण, बालिका शिक्षा पर जोर व बाल विवाह प्रथा का अंत करना है। किशोरियों के स्वास्थ्य एवं वैयक्तिक स्वास्थ्य में सहायता करना है। योजना के तहत छात्राओं को आर्थिक सहायता मुहैया कराई जाएगी। इसमें कक्षा आठवीं एवं नौवीं में नामांकित बालिका को पच्चीस सौ रुपये, कक्षा दसवीं, ग्यारहवीं एवं बारहवीं में दाखिला लेने वाली बालिकाओं को पाँच हज़ार रुपये तथा अठारह से उन्नीस वर्ष की आयु की बालिका को एक मुफ्त अनुदान के रूप में बीस हज़ार रुपये दिए जाएँगे।
शिक्षा विभाग का आदेश 16 सितंबर तक छात्रों को उपलब्ध कराए जाति प्रमाण पत्र। सरकारी माध्यमिक व प्लस टू स्कूलों में कक्षा पहली से बारहवीं तक पढ़ने वाले विद्यार्थियों का अभियान चलाकर जाति प्रमाण पत्र बनाया जा रहा है। इसके लिए हरेक विद्यार्थी को निःशुल्क जाति प्रमाण पत्र के लिए प्रपत्र उपलब्ध कराने का निर्देश भी दिया गया है। डीआईओ ने माध्यमिक, प्लस टू सहित सभी स्कूलों के प्रधानाध्यापकों को जारी पत्र से निर्देश दिया है कि नौवीं से बारहवीं तक के विद्यार्थियों को 16 सितंबर से स्कूल स्तर पर जाति प्रमाण पत्र हस्तगत करना है। Jharkhand कैबिनेट की बैठक 14 सितंबर को चार बजे। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की विधानसभा की सदस्यता को लेकर एक तरफ सस्पेंस की स्थिति बनी हुई है, यूँ कह ले कि तलवार लटकने जैसी स्थिति बनी हुई है, क्योंकि राज्यपाल रमेश बैस गुरुवार को दिल्ली से रांची वापस लौट आए। ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा है कि सीएम हेमंत सोरेन की सदस्यता मामले में कभी भी राज्यपाल अपना निर्णय ले सकते हैं। इसी बीच हेमंत सोरेन सरकार ने बुधवार 14 सितंबर को Jharkhand कैबिनेट की बैठक बुलाने का फैसला किया है। ये बैठक रांची में प्रोजेक्ट भवन स्थित मंत्रिपरिषद कक्ष में होगी। बुधवार के दिन ये बैठक चार बजे होगी। गुमला के कोयल नदी में छलांग लगाकर प्रेमी जोड़े की खुदकुशी। Jharkhand के गुमला जिले के घाघरा थाना क्षेत्र में कोयल नदी में कूदकर प्रेमी जोड़े ने जान दे दी है। मिली जानकारी के अनुसार चपका गांव की होलिका कुमारी और नौडीहा करंज टोली के संजीव लोहरा ने कोयल नदी में छलांग लगाकर आत्महत्या कर ली। घटना की सूचना स्थानीय लोगों के द्वारा पुलिस को दी गई, जिसके बाद पुलिस ने घटनास्थल पर पहुंचकर ग्रामीणों के माध्यम से दोनों के शव को बरामद करने का प्रयास किया, लेकिन देर शाम हो जाने के कारण खोजबीन का कार्य बंद करना पड़ा। महिला हिंसा के खिलाफ समाज दिखाए सख्ती। महिलाओं पर अत्याचार रोकने के लिए कानून तो बने हैं, लेकिन अपराध की घटनाएं लगातार बढ़ रही है। ऐसे में महिलाओं के खिलाफ होने वाले अपराध पर समाज को सख्ती दिखाने की जरूरत है। महिलाओं को सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक स्तर पर सशक्त करना होगा ताकि वे अपना अधिकार प्राप्त कर सके। पुलिस और समाज जब तक महिलाओं के प्रति संवेदनशील नहीं होंगे तब तक ऐसी घटनाओं में कमी नहीं आएगी। उक्त बातें सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस एम आर शाह ने कही। वे शनिवार को जुडिशियल एकेडमी में महिलाओं के खिलाफ अपराध, समाज और पीड़ितों पर प्रभाव विषय पर आयोजित सेमिनार में लोगों को संबोधित कर रहे थे। प्रेमी के साथ मिलकर बहन ने भाई को मार डाला। Jharkhand के रामगढ़ जिले के पतरातू के बरतुआ गांव निवासी नरेश महतो के पुत्र रोहित कुमार की हत्या कर दफना देने का सनसनीखेज मामला प्रकाश में आया है। रोहित कुमार 30 जून 2022 से गायब था। इसे लेकर उसके पिता ने चुटिया थाना में रोहित की गुमशुदगी का मामला दर्ज कराया था।
तभी से पुलिस रोहित की खोजबीन में जुटी थी। बताया जा रहा है कि मृतक रोहित की बहन चंचला कुमारी ने प्रेमी के साथ मिलकर भाई को मार डाला था और दफना दिया था। पुलिस ने आरोपी बहन को गिरफ्तार कर लिया है और अब उससे पूछताछ कर रही है। पुलिस द्वारा मकान को सील कर दिया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.